Hi friends, welcome to Yashvi's cooking channel. और मैं आपके लिए लेके आई हूँ ये बहुत ही लाजवाब सा Palak paneer बनाने की रेसिपी। वैसे तो ज़्यादातर लोगों को Palak paneer घर पे बना हुआ पसंद नहीं आता, लेकिन उसमें जब एक रेस्टोरेंट का टेस्ट हो तो हर किसी को पसंद आता है। तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसे घर पर ही रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट के साथ हम बनाते हैं आज। तो सबसे पहले मैंने यहाँ दो बंडल पालक को धो के अच्छे से रख दिया है और मैंने यहाँ चार पाँच कप पानी को गर्म कर लिया है और इसमें थोड़ा नमक मैं ऐड करूँगी और पानी को उबलने के लिए मैं छोड़ दूँगी। जब पानी पूरा उबल जाए तो पालक को इसमें डाल देंगे और ब्लंच कर देंगे। मतलब कि हम इसको ज़्यादा नहीं उबालेंगे, बस दो तीन मिनट के लिए ही उबाल के गैस को बंद कर देंगे। अब मैंने यहाँ गैस को बंद कर दिया है और फिर इसको निकाल के हम आइस कोल्ड पानी में डाल देंगे। ये देखिए मैंने पानी रेडी कर लिया है। पहले आप इसको रेडी कर लीजिए आइस कोल्ड पानी को और फिर जैसे ही दो मिनट उबल जाए पालक तो इसमें छोड़ दीजिए, ताकि पालक का कलर जो है वो नहीं जाए और मेंटेन रखे। तो पालक का कलर रिटेन करने का ये बहुत ही अच्छा मेथड है। अब हम इसको पानी से निचोड़ के ब्लेंडर में डाल देंगे और एक पेस्ट बना लेंगे। मैंने यहाँ पालक का पूरा स्मूथ पेस्ट नहीं बनाया है, मुझे ऐसा ही पसंद है। आपको अगर स्मूथ पेस्ट चाहिए तो आप बना सकते हैं। ये देखिए मैं पूरा स्मूथ पेस्ट नहीं बनाई हूँ। अब हम गैस में एक पैन बिठा देंगे और इसमें फोर टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। जब तेल गरम हो जाए तो हम यहाँ हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे। अब हम एक बड़ा चम्मच चॉप्ड गार्लिक डालेंगे और हाफ स्पून जिंजर डालेंगे। अगर आप चाहें तो ये कटा हुआ अदरक लहसुन ना डाल के जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी डाल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी। फिर इसको मैं थोड़ा सा ब्राउन होने तक मैं भूनूँगी और फिर इसमें थोड़ा ग्रीन चिली ऐड करूँगी। जब ये थोड़ा सा भुन जाए तो हम यहाँ एक बिग साइज ओनियन को फाइन चॉप करके इसमें डाल देंगे।
इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ा थोड़ा लाइट ब्राउन ना हो जाए। ज़्यादा भी नहीं भूनना है इसे। अब हम इसमें नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार ही डालें। पहले हम जब पालक उबाले थे तभी भी थोड़ा हमने नमक डाला था तो उस हिसाब से आप नमक डालें। और थोड़ा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसको अच्छे से मिलाएँगे। और अब हम इसमें थोड़ा कसूरी मेथी को क्रश करके डालेंगे ताकि हमारा Palak paneer का फ्लेवर जो है वो पूरा रेस्टोरेंट जैसा आए। और फिर हम इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर, बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। जब तक कि ये टमाटर अच्छे से गल ना जाए तब तक हम इसको पकाएँगे। ये देखिए हमारा टमाटर अब पक चुका है। और अब हम इसमें एक टीस्पून कोरिएंडर पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे। हमारा मसाला जो है रेडी हो गया है, इसमें से तेल भी छोड़ने लगा है। अब हम इसमें क्या करेंगे, हमारा जो पिसा हुआ पालक है उसको इसमें डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकने के लिए हम तीन चार मिनट तक ऐसे ढक के छोड़ देंगे। मैंने यहाँ 250 ग्राम पनीर लिया है। ये देखिए हमारा पालक दो तीन मिनट के लिए पक चुका है। इसको थोड़ा चला लेंगे ऐसे। ये आधा कुक हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो हमारा पनीर है उसको डालेंगे। पनीर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और फिर से हम ढक के और दो चार मिनट तक फिर से पकाएँगे।
दो चार मिनट पकने के बाद ये देखिए अभी ये ऐसे दिख रहा है। फिर हम ये स्टेज पे क्या करेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला हम इसमें ऐड करेंगे। आप चाहे तो पहले साबुत वाला गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे साबुत वाला थोड़ा अच्छा नहीं लगता, इसीलिए मैं पाउडर डाल दी हूँ। फिर से इसको थोड़ा मसाले के साथ मिक्स करके और दो चार मिनट तक हम लोग इसे ढक के पकाएँगे। ये पालक जो है, जब पकने के टाइम में बहुत ऊपर उछलता है, इसीलिए हम फॉर सेफ्टी पर्पज़ के लिए इसको ढक ढक के ही पकाते हैं। अब ये देखिए, दो तीन मिनट के बाद हमारा ये हो चुका है काफ़ी हद तक, इसमें तेल निकलने लगा है तो ये हो गया। अब हम इसमें थोड़ा सा फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। ये देखिए, मैंने ऐड कर दिया है। इसको फिर से मिला के एक मिनट के लिए छोड़ देंगे ऐसे, और फिर हमारा ये Palak paneer बनके रेडी हो जाएगा। और अब हम अपना Palak paneer को थोड़ा सा अच्छा फ्लेवर देने के लिए, एक अच्छा लुक देने के लिए अब हम क्या करेंगे, थोड़ा बटर लेंगे, उसको गरम करेंगे और इसमें थोड़ा चॉप्ड गार्लिक डाल देंगे और ये थोड़ा लाइट ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, अभी ये ब्राउन हो गया है और अब हम इसको तड़का दे देते हैं। तो ये बन गया हमारा restaurant style Palak paneer. तो आपको मेरा ये रेसिपी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.